जय हिंद दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं bihar gk का सेकंड पार्ट। तो मैं बात कर रहा हूं कि बिहार की भौगोलिक स्थिति के बारे में हम लोग बात करें, तो इसके लिए बात कर रहे हैं अक्षांशीय विस्तार की और देशांतरीय विस्तार की। तो सबसे पहले हम जानेंगे अक्षांश किसे कहते हैं। देखिए, ये आपकी जो है पृथ्वी है, क्या है ये? पृथ्वी, ठीक है। तो यहां पर जो है कुछ इस तरह की काल्पनिक लाइनें हैं, काल्पनिक रेखाएं हैं, इसे हम क्या बोलते हैं? अक्षांश। ये क्या है? लेटी हुई है, ठीक है। फिर ये है क्या? पृथ्वी, और इस पर आ, क्या है आपकी खड़ी लाइनें हैं। कैसी लाइनें हैं? खड़ी लाइनें हैं, ठीक है। ये इस तरीके से है, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलते हैं? देशांतरीय। क्या बोलते हैं? देशांतर, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को? यानी कि अगर मैं दोबारा कहूं तो इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके, ऐसे करके ये है, ठीक है। बात समझ में आ गई आप लोगों को? तो जरा फिर से देखें तो यहां पर जो है अक्षांश विस्तार की बात हो रही है। तो ये जो है चौबीस डिग्री, ठीक है, कहां से? चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड, ठीक है, कहां से? चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड से लेकर सत्ताईस डिग्री, ठीक है, सत्ताईस डिग्री, ठीक है, इकतीस आपका जो है मिनट और पंद्रह सेकंड, ठीक है, यहां तक इसका विस्तार है। और कहां पर? उत्तरी अक्षांश में। क्यों? क्योंकि जो भारत जो है वो आपके पता ही होगा आप लोगों को कि वो कहां पड़ता है? उत्तरी अक्षांश में पड़ता है, तो बिहार भी उत्तरी अक्षांश में पड़ेगा। बात करें देशांतर विस्तार की, तो ये तिरासी डिग्री, कितना? तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट, कितना? उन्नीस मिनट, ठीक है, पचास सेकंड, कितना? पचास सेकंड से लेकर अट्ठाईस डिग्री सत्रह मिनट चालीस सेकंड पूर्वी देशांतर में स्थित है। क्यों? क्योंकि भारत पूर्वी देशांतर में स्थित है। तो ये ध्यान देना है आपने, और इसे लिख लिख के थोड़ा प्रैक्टिस कर लें, कभी भी बिहार के जो bpsc exam में जो है पूछा जा सकता है। जो बिहार की जो स्थिति है वो कहाँ आती है? उत्तरी भारत में आती है। कहाँ आते हैं? ठीक है, जो बिहार का अगर आप मैप देखेंगे तो बिहार आपका जो है कहाँ पर है? उत्तरी भारत वाले हिस्से में आता है, ठीक है जी। फिर ये क्या है? निम्न और मध्य गंगा बेसिन में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? निम्न और मध्य गंगा बेसिन में पड़ता है। और बात करें बिहार के जो है आकृति की, तो वो क्या है? आयताकार। क्या है आपकी? आयताकार। ये आपके सामने बिहार का मैप है। क्या है? बिहार का मैप है। जल्दी से देखें जरा इसके। तो यहाँ मतलब अगर हम कोई भी मैप देखते हैं तो ऊपर वाला हिस्सा क्या होता है? नॉर्थ होता है। नीचे वाला हिस्सा क्या होता है? साउथ होता है। ये ऊपर वाला हिस्सा उत्तर होता है, नीचे वाला हिस्सा क्या होता है? दक्षिण होता है। और आपके जो दाएं हाथ में जो होता है वो आपका ईस्ट यानी पूर्वी भाग होता है, और जो बाएं हाथ जो होता है वो है वेस्ट यानी कि पश्चिमी भाग होता है। इतना क्लियर है आप लोगों को? तो अब जरा देखें बिहार का जो है उत्तर से लेकर दक्षिण तक इसका कितना है? तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर तक विस्तार है। और यही अगर पूर्व से जो है, कहां से? पूर्व से पश्चिम तक की बात करें, ठीक है, ये आपका जो है देखिए ये उत्तरी सीमा है, ये आपका क्या है? दक्षिणी सीमा हो गया, ये, ये आपका क्या हो गया? दक्षिणी सीमा, ये पश्चिमी सीमा है, ये पूर्वी सीमा है। तो लेकिन यहां से लेकर यहां तक का विस्तार कितना है आपका?
वो है चार सौ तिरासी किलोमीटर। जरा ध्यान दें, उत्तर, उत्तर से आपका जो है दक्षिण तक कितना है आपका, वो है 345, और पूर्व से पश्चिम तक कितना है, वो है चार सौ तिरासी, यानी कि 483 किलोमीटर। तो ये ध्यान रखना है आप लेने, यानी कि जो समझने वाली बात है वो ये कि पूरब से पश्चिम का विस्तार जो है उत्तर से दक्षिण के मुकाबले में ज्यादा है, क्योंकि सीधी बात है 483 जो है तीन सौ जो तिरासी किलोमीटर जो है वो आपके 345 किलोमीटर से ज्यादा होता है। क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ें। तो ये तो मैं बता ही चुका हूं आप लोगों को। तो अब हम बात करें कि इसकी आकृति की, इसकी आकृति कैसी है? आयताकार है। कैसी आकृति है? आयताकार। देखिए शुद्ध आयताकार नहीं हो सकती, लेकिन आयताकार से ये मिलती जुलती है। अगर हमें इसको जो है सर्कल कहना हो या आपका जो वृत्ताकार या त्रिभुजाकार की बात करें तो उसके मुकाबले ये आयताकार है। अच्छा, बिहार कौन से गोलार्ध में है? उत्तरी गोलार्ध में है। कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में है, क्योंकि ये आपका जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरह है, ठीक है, इसे विषुवत रेखा बोलते हैं। तो ऊपर वाला हिस्सा क्या होगा? उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला हिस्सा क्या होगा? दक्षिणी गोलार्ध होगा। गोलार्ध का मतलब है गोले का आधा हिस्सा, तो ये हो गया गोला और ये उसका होगा आधा हिस्सा, तो ये ऊपर वाला हिस्सा जो है उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। कौन से भारत में पड़ता है? तो उत्तरी भारत में पड़ता है। मैंने आपको बताया कि ये आपका ऐसे अगर हम देखें तो आपको आराम से समझ में आ सकता है कि ये नॉर्थ है, ये आपका साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ठीक है। तो ये उत्तर भारत में पड़ा, ठीक है जी। भौगोलिक सीमाएं देखें, बिहार की जो है भौगोलिक सीमाएं किस किस के साथ मिलती है? तो उत्तर में ये नेपाल के साथ मिलती है, ये आपके सामने। उत्तर में कहां मिल रही है? नेपाल में मिल रही है। और दक्षिण में झारखंड के साथ, ठीक है। उत्तर में नेपाल, दक्षिण में झारखंड का, ठीक है। अब जरा यहां देखें, ठीक है, पूर्व में आपका पश्चिमी बंगाल, ठीक है, और आपका जो है पश्चिम में जो है वो है आपका उत्तर प्रदेश। तो ये ध्यान देना है आपने, ठीक है जी। उत्तर में क्या है? नेपाल, ठीक है। दक्षिण में क्या है? झारखंड। पूर्व में क्या है? ठीक है, पश्चिमी बंगाल। और पश्चिम में क्या है? वो है आपका उत्तर प्रदेश। तो कभी भी आए तो प्लीज परेशान ना होए और अच्छे से इसको जो है लिखें। बिहार राज्य से कितने राज्यों की सीमा लगती है? अभी आपने देखा कि आ, हम यहां से देखें तो इस तरीके से एक, ठीक है, पश्चिमी बंगाल, दो झारखंड, तीन उत्तर प्रदेश। तो आंसर क्या हो गया? तीन, पश्चिमी बंगाल, उत्तर प्रदेश और झारखंड। और सीमावर्ती देश कौन सा लगता है? नेपाल, जो कि उत्तर में आपका लगता है। यह भी बता दिया आप लोगों को कि अगर मैं बिहार राज्य के उत्तर से दक्षिण की लंबाई बात करूं तो कितना है? 345, हम लोग बात कर चुके हैं। पूर्व से पश्चिम की लंबाई चार सौ तिरासी, ये भी बात कर चुके हैं। हाँ, जो बात नहीं की है वो क्या है कि समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है? तो एक सौ तिहत्तर फीट, लगभग जो है तिरपन मीटर। जब भी आप लोग जो है रेलवे स्टेशन जाते हैं तो वहां पर जो है स्टेशन का नाम लिखा होता है और समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है इसका भी इसके बारे में बताया जाता है।
अब जरा मैं बात करना चाहता हूं कि बिहार राज्य का प्राकृतिक विभाजन, ठीक है। तो जरा देखिए, एक तो है शिवालिक श्रेणी जो हिमालय की जो आती है तराई क्षेत्र है, दूसरा क्या है गंगा के मैदान, लेकिन दो गंगा के मैदान है, एक है गंगा का उत्तरी मैदान, एक है दक्षिणी मैदान, यही है सिंपल, एक शिवालिक श्रेणी, एक आपका उत्तरी गंगा का मैदान और लास्ट क्या है दक्षिणी गंगा का मैदान। तो कभी भी प्राकृतिक विभाजन के बारे में पूछे तो आप आराम से बता सकते हैं कि भाई ये तीन विभाजन है, ठीक है। अच्छा, बिहार राज्य का जो प्राकृतिक विभाजन जो है वो कौन करती है? आपकी जो मानसून की हवाएं करती हैं, ठीक है। तो दो हैं आपकी जो है मानसूनी हवाएं, ठीक है। उत्तर पूर्वी जो मानसूनी हवा जो है वो क्या करती है? बिहार में पर्याप्त वर्षा करती हैं, ठीक है। तो इसलिए वहां पर जलवायु कैसी हो जाती है? समशीतोष्ण होती है, ठीक है जी। और वहीं जो आपकी दक्षिण पश्चिमी बिहार वाला जो हिस्सा जो है, ठीक है, वहां पर क्या होता है? कम वर्षा होती है, तो इसीलिए वहां पे गर्मी पड़ती है। तो मानसून की जो हवा आती है वो उत्तरी पूर्वी बिहार में बहुत अच्छे से पड़ती है और दक्षिण पश्चिम में कम पड़ती है, तो इसलिए वहां पर जो है बारिश कम होती है तो गर्मी ज्यादा होती है, और जहां पे बारिश ज्यादा होती है वहां पर जलवायु थोड़ी शीतोष्ण सी है, ठीक है। अब जरा देखें कैसा है बिहार राज्य का औसत तापमान। तो ग्रीष्म ऋतु में जो औसत तापमान है वो 35 से 45 डिग्री के बीच में है, और सेल्सियस है, ध्यान दे सेल्सियस है, ठीक है। और शीत डिग्री में, शीत ऋतु में कितना है? 5 से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है, ठीक है। ये आपका औसत तापमान है जो इस तरह से रहता है, राइट। अगर आपसे पूछा जाए कि बिहार राज्य में सबसे गर्म जिला कौन सा है, तो गया। वो सीधी सी बात है, मैंने आपको बताया था कि भाई दक्षिणी पश्चिमी हिस्सा जो है वो आपका गर्म रहता है क्योंकि वहां पे बारिश नहीं होती है, कम होती है, ठीक है। और सबसे आ, मतलब कि राज्य का जो है ठंडा जिला भी कौन सा है, वो क्या है आपका गया, ठीक है। गया आपके ये यहाँ ये देख लीजिए दक्षिण बिहार में पड़ रहा है। तो इसको आराम से बिहार की जीके को समझने का जो सबसे अच्छा तरीका है वो है मैप के थ्रू पढ़ें। और नालंदा की ये सबसे बड़ी खासियत है कि वो आपको मैप के थ्रू पढ़ाएगा ताकि आपकी बिहार के जीके को रट्टा ही नहीं मारे, बल्कि उसकी जो है पिक्चर इमेज आप लोगों के दिमाग में छप जाए। जैसे ही क्वेश्चन आएगा आपको ये जो मैं मैप दिखा रहा हूं, मैप के थ्रू पढ़ा रहा हूं, ये आप लोगों को याद आएगा, ठीक है जी। बिहार राज्य में और वर्षा की बात करें तो बिहार राज्य में सर्वाधिक वर्षा जो है वो कहाँ होता है? किशनगंज में, यानी जो आपको बताया था, ठीक है। और सबसे कम वर्षा औरंगाबाद में, ये देखिए, ठीक है। उत्तरी जो पूर्वी मानसून की वजह से सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ हो गई? किशनगंज में, ठीक है जी। और सबसे कम वर्षा कहाँ हो गई? औरंगाबाद में। क्लियर है कि नहीं? तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। वैसे याद रखने का सबसे अच्छा तरीका बताता हूँ। कृष्ण जी जो हैं, नहीं वो बड़े रसीले आदमी थे, ठीक है, सबसे प्रेम से बात करते थे, प्रेम रस में डूबे रहते थे, तो किशनगंज। और जो आपके और औरंगजेब था वो बड़ा सूखा आदमी था, ठीक है, उसे कोई संगीत से कोई रुचि नहीं, पेंटिंग में कोई रुचि नहीं, किसी भी चीज़ में उसको रुचि, बड़ा सूखा आदमी था, इसलिए कम वर्षा वाला जिला कौन सा हो गया? औरंगाबाद। और सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा हो गया? किशनगंज। एक बार आप इस मेरी बात को याद रखेंगे, आपको कभी रट्टा मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
क्लियर है कि नहीं? और बिहार राज्य में औसत वर्षा जो है वो कितनी है? वो है आपकी नौ सौ सतासी दशमलव दो मिलीमीटर। रात याद रखना, समझो नाइन, नाइन के बाद क्या आता है? एट, एट के बाद क्या आता है? सेवन, ठीक है, तो याद रहेगा। और नाइन और सेवन के बीच में डिफरेंस कितना है? टू। आराम से एक बार बता रहा हूं, याद हो जाएगा, रट्टा नहीं मारना पड़ेगा आपको, ठीक है। नालंदा में इसी तरीके से आप लोगों को पढ़ाया जाएगा ताकि आप जो है समझें, ठीक है। बात करें वन क्षेत्र की जो है, तो वन क्षेत्र कितने हैं आपका जो बिहार राज्य में जो है वो है आपका सात हजार तीन सौ पाँच दशमलव नौ नौ वर्ग किलोमीटर जो है। वहीं वन प्रतिशत की बात करें तो सेवन दशमलव, जो सात दशमलव सात छह प्रतिशत, ठीक है। तो यानी कि वन प्रतिशत तो काफी कम है। क्यों? क्योंकि मैदानी हिस्सा ज्यादा है ना, समझे नहीं समझे? तो इसीलिए जो है वन क्षेत्र जो है तुलनात्मक रूप से कम है, तो इस बात का भी ध्यान रखें। अच्छा, बिहार राज्य और वन क्षेत्र में देखें तो बिहार राज्य का सबसे सर्वाधिक वन वाला जिला कौन सा है? कैमूर। कौन सा? कैमूर। ये देखिए भभुआ, ठीक है, ध्यान दें, मतलब कुछ जिला मतलब के नाम और उसके जिला मुख्यालय के नाम अलग अलग है, तो उसमें ये भभुआ और कैमूर का भी नाम आता है, तो भाई परेशान मत होना, इसीलिए आपको दिखा दिया है, वरना सोचोगे अरे मैप में कहाँ है कैमूर, नजर नहीं आ रहा, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो कितना है? इकतीस दशमलव सात जीरो परसेंट, ठीक है जी, क्लियर है कि नहीं? वहीं बिहार राज्य का न्यूनतम जो आपका जो है वन वाला जिला कौन सा है? जहानाबाद, ठीक है, क्लियर है कि नहीं? जहानाबाद, जहाना कोई आबाद, ठीक है, वो है जहानाबाद, समझे नहीं समझे? कितना वो है? जीरो पॉइंट जीरो, ठीक है। दूसरा अगर हम देखें तो शेखपुरा, सूखापुरा, एक तरह से ऐसे याद रख लो, शेखपुरा सूखापुरा, यानी वहां पर जो है सब वन क्या है, सूख गया है, न्यूनतम वन है, ठीक है जी। तो बिहार राज्य का वन विहीन जिला भी बोलना हो तो क्या है? जहानाबाद, जहाना कोई आबाद, जहानाबाद वन विहीन, जहाना पेराबाद, जहानाबाद। तो इस तरीके से याद करेंगे तो मजा आएगा आप लोगों को, क्लियर है कि नहीं? ठीक है। कैमूर, जहां हम नाचे मूर, मूर कहाँ नाचेंगे? जहां खूब पेड़ पौधे होंगे वहां नाचेंगे, तो सर्वाधिक वन वाला जिला कैमूर, ठीक है। और जो वन विहीन जिला जहानाबाद। तो आराम से इसको जो है आप लोग क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, क्लियर है कि नहीं? आगे बढ़े। अगर मैं बिहार राज्य और राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करूं तो बिहार में जो सबसे लंबा राजमार्ग है वो है एनएच आपका जो है ट्वेंटी सेवन, ठीक है जी, करीब चार सौ सतासी किलोमीटर का। बिहार राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? फिर ठीक है, इसमें सात और लगा दीजिए, सेवन टू सेवन ए, ठीक है। बिहार के कुल सड़क लंबाई में राष्ट्रीय राजमार्ग और प्रांतीय राजमार्ग का क्रमशः हिस्सा कितना है, ये ध्यान दें आप, जबकि हमें लगता है कि प्रांतीय राजमार्ग का हिस्सा ज्यादा होगा और राष्ट्रीय राजमार्ग का हिस्सा कम होगा, बट यहाँ थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है। राष्ट्रीय राजमार्ग का हिस्सा कितना है? फोर पॉइंट जीरो फोर यानी चार दशमलव जीरो चार, और प्रांतीय राजमार्ग कितना हिस्सा है? दो दशमलव एक प्रतिशत। किलोमीटर के हिसाब से बात करें तो आपका जो है पांच हजार तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। और अगर किसकी बात करें, आपके जो है राज्य की बात करें तो चार हजार तीन सौ ग्यारह किलोमीटर, ठीक है। तो ये भी कुछ बातें हैं जिस पर ध्यान थोड़ा सा देना है। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। अगर बिहार राज्य और सड़कों की लंबाई की बात करें तो कुल सड़क कितनी है, दो लाख नौ हजार पाँच सौ उनचास किलोमीटर, इसको काफी बढ़ाई जाने की जरूरत है। पक्की सड़क कितनी है, एक लाख सत्रह हजार पाँच सौ तिहत्तर किलोमीटर। देखिए अगर आप इनको थोड़ा सा ध्यान देंगे ना तो आपको काफी आसानी होगी, राइट, कि कितना है क्या नहीं है। फिर देखें आपका जो है मुख्य जिला पथ कितना है आपका, तो आपका जो है करीब है आपका तेरह हजार चार सौ अट्ठानवे दशमलव छह पाँच किलोमीटर, ठीक है, राइट। और अगर पक्की ग्रामीण सड़क की बात करें तो बानवे हजार। तो मुझे लगता है कि अभी सड़क निर्माण पे और ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। बिहार राज्य और भारत की बात करें तो भारत के कुल क्षेत्र का, ठीक है, कुल क्षेत्र आ, कुल क्षेत्र का जो है कितना है, तो आपका है दो दशमलव आठ छह परसेंट। और क्षेत्रफल की दृष्टि से स्थान कौन सा है, बारहवां स्थान है। केंद्र शासित प्रदेश के साथ तेरहवां स्थान है। तो ये ध्यान रखने की जरूरत है। क्लियर है कि नहीं? ठीक है, कि क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको पता है राजस्थान सबसे बड़ा है, तो बिहार क्या से बारहवें नंबर पर है। ठीक है जी, क्लियर है कि नहीं? चलिए आगे बढ़े। बिहार राज्य का क्षेत्रफल, तो बिहार राज्य कुल क्षेत्रफल कितना है आपका जो है चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ किलोमीटर। ग्रामीण क्षेत्रफल काफी ज्यादा है, ठीक है, देखो चौरानवे में आपका जो है बानवे हजार जो है वो आपका ग्रामीण ही है, ठीक है, दो हजार से नीचे जो है वो नगरीय क्षेत्रफल है, ठीक है। तो ये एक सबसे बड़ी समस्या भी है और ये सबसे बड़ा फायदा भी है, ठीक है। तो ओवरऑल मैं देखूं तो आपका जो है बिहार में जो है हम कह सकते हैं कि नगरीय जो क्षेत्रफल है काफी कम है, ठीक है, इसलिए विकास भी थोड़ा कम हो जाता है। अब सवाल आता है कि सबसे बड़ा क्षेत्रफल बिहार राज्य का जो है कौन से जिले का है, तो ध्यान दें पश्चिमी चंपारण। कौन सा है? पश्चिमी चंपारण, ठीक है जी। वैसे आपको बताऊं बिहार का सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण ही हो सकता है, ठीक है ना, क्यों? क्योंकि चंपारण जिले में कौन आए थे? गांधी जी आए थे। सबसे पहले आंदोलन उन्होंने कहाँ स्टार्ट किया था? चंपारण से किया था। और गांधी जी कहाँ से पढ़कर आए थे? पश्चिम से पढ़कर आए थे। तो समझ रहे हैं ना, तो सबसे बड़ा जिला कोई हो सकता है तो कौन सा हो सकता है? पश्चिमी चंपारण। और सबसे छोटा जिला वो कौन सा है? शिवहर। सबसे छोटा जिला कौन सा है? शिवहर। आपने मतलब कि भगवान की पूजा करते होंगे तो शिवलिंग छोटा भी होता है बड़ा भी होता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं शिव और भगवान के लिए जाओ, हम जो शब्द प्रयोग करते हैं शिव के लिए हर हर, है ना, करते कि नहीं करते? तो शिव हर ऐसे आराम से याद कर सकते हैं। I hope आपको जो है इस तरीके से जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये काफ़ी अच्छा लगेगा। और अगर आप लोगों को ये अच्छा लग रहा है तो भाई आप जो है क्या करें, हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में फैलाएं। देखिए अच्छी चीज़ जो होती है अगर आप उसको अपने दोस्तों से शेयर करते हैं तो क्या होता है, उसका भी भला होगा। कहते हैं कर भला हो भला, तो आप जो है अच्छी चीज़ों को ऐसे बांटें ताकि उनको भी जो है इसमें क्या मिले, जोश आए। देखिए बिहार PCS का एग्जाम होने वाला है, तो आप लोग जो है पूरे जोश से जो है तैयारी में जुट जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद करें और ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करें। और अगर आप लोग चाहते हैं कि हम जो है इसके जो, जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी स्टार्ट करें, तो आप जो है कमेंट बॉक्स में जो है आप ज़रा बताएं अगर आप चाहते हैं कि हम जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट करें। अगर आप लोग कहेंगे तो फिर हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी स्टार्ट करेंगे। ठीक है जी, धन्यवाद। ठीक है, जय हिंद।